आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is, in transpiration or guttation, water loss is dilute solution of inorganic and organic substances. तो क्या वो transpiration है या guttation है जहां पर वाटर का लॉस होता है डाइल्यूट सॉल्यूशन की फॉर्म में? Okay, dilute solution of inorganic and organic substances. तो यहाँ पर हम सबसे पहले इन दोनों प्रोसेस के बारे में जानते हैं। तो दोनों ही प्रोसेस के अंदर क्या होता है, वाटर का लॉस होगा, बट यहाँ पे transpiration के प्रोसेस के दौरान जो वाटर का लॉस होता है वो वेपर्स की फॉर्म में होगा। तो loss of water in the form of vapours, okay, और जो वाटर होगा यहाँ पर वो प्योर वाटर होगा। अब बात करें guttation की, तो यहाँ पर वाटर का लॉस होता है in the form of liquid droplets, okay, liquid droplets की फॉर्म में वाटर का लॉस होगा, मतलब डाइल्यूट सॉल्यूशन होगा। और यहाँ पर जो वाटर होगा वो बिल्कुल प्योर नहीं होगा, यहाँ पर हमारे ऑर्गेनिक और inorganic substances प्रेजेंट होंगे। दोनों ही प्रोसेस के अंदर वाटर का लॉस होगा, बट एक में क्या होता है वेपर्स की फॉर्म में होगा और दूसरी प्रोसेस के अंदर वाटर का लॉस होता है लिक्विड ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में। ओके, अब transpiration के लिए जो हमारे पोर्स रिस्पॉन्सिबल हैं वो स्टोमेटा होंगे, जिनके द्वारा transpiration का प्रोसेस होता है। तो बात करें guttation की, तो guttation के लिए जो पोर रिस्पॉन्सिबल हैं वो क्या होंगे, हाइडाथोड होंगे। तो ये हम लीफ का डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पर लीव्स की मार्जिन पर ये पोर हाइडाथोड प्रेजेंट होंगे और ये हमारा लिक्विड ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में वाटर का लॉस होगा। तो ये प्रोसेस हमारी क्या कहलाएगी, guttation कहलाएगी। transpiration यहाँ पर गलत होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।